Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So हमने लास्ट सेशन में सीख लिया था about the concept of valuation in import. तो आज के सेशन में हम सीखेंगे about valuation in case of export. तो एक्सपोर्ट में आपको किस तरीके से वैल्यूएशंस करना है, एक्सपोर्ट में ऐसे क्या-क्या रूल्स है जो एक शॉर्ट ट्रिक हम याद रखेंगे, और अगर वो सारी चीजें हम याद रखते हैं तो कैसे हमारे क्वेश्चंस जो एक्सपोर्ट के होंगे वो सही होंगे। सारी चीजें इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज ऐसे ही, अ, लास्ट मिनट रिवीजन वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तो चलते हैं स्क्रीन पे एंड डिस्कस करते हैं एग्जाम्पल के साथ कि एक्सपोर्ट में वैल्यूएशन जो होता है उसमें आपको क्या-क्या चीजों के ऊपर फोकस करना है। सो, अभी हम डिस्कस करेंगे about the part of export. अभी एक्सपोर्ट में आपको रूल क्या याद रखना है, बहुत ही सिंपल रूल है, ध्यान से समझे। इंपोर्ट का अगर आपने सेशन देखा है तो आपको इंपोर्ट के रूल्स क्लियर हुए रहेंगे। एक्सपोर्ट में सबसे पहला रूल है कि हमें एक्सपोर्ट में जो है वो पैसा मिलता है, इसका मतलब बैंक अकाउंट हमेशा आपका एक्सपोर्ट में क्या होगा, डेबिट होगा। ये पहला रूल आपको याद रखना है। दूसरा रूल आपको याद रखना है, जब भी एक्सपोर्ट में एक्सपोर्ट के सम सॉल्व करते वक्त रेट जब भी बढ़ता है तब हमें प्रॉफिट होता है, और जब भी आपको प्रॉफिट होगा तब आपका एफईएफ अकाउंट क्रेडिट होगा। Whenever the rate is decreasing उसका मतलब होता है लॉस, और जब भी आपका एफईएफ लॉस में होगा तब एफईएफ आपका डेबिट होगा। ठीक है, अभी सिंपल एग्जांपल से शुरू करते हैं कि जैसे हमने लास्ट टाइम एग्जांपल लिया था वैसे ही टाइप का एग्जांपल लेते हैं। से फॉर एग्जांपल आपने वन लाख डॉलर के गुड्स जो है वो एक्सपोर्ट किए, ठीक है, एक्सपोर्ट किए, एक पार्टी का नाम हम ले लेते हैं रेक्स एंड कंपनी नाम का पार्टी है, टीवाई में भी क्वेश्चंस में पूछा था रेक्स एंड कंपनी, ठीक है। और आपने क्या किया, उनको, अ, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो पेमेंट किया आपने फिफ्टी थाउजेंड डॉलर पे कर दिया, और ये फर्स्ट जनवरी को आपने इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। तभी बेस रेट कितना था आपका, बेस रेट आपका था सिक्सटी रुपीज़ का बेस रेट था, एक एग्जांपल ले रहे हैं हम। फिर, अ, पहला इंस्टॉलमेंट आपने पे कर दिया, अ, फिफ्टींथ जैन को, ओके, फिफ्टींथ जैन को। फिर आपने दूसरा इंस्टॉलमेंट बीस हज़ार डॉलर का पे किया, हमने फिफ्टींथ फेब को पेमेंट किया। फिर आपने तीसरा इंस्टॉलमेंट पे किया पंद्रह हज़ार डॉलर का, और वो आपने कब पे किया, वो आपने पे किया फिफ्टींथ मार्च को, ठीक है। काफ़ी सिंपल, फिफ्टी प्लस ट्वेंटी सेवेंटी हो गया, सेवेंटी, सेवेंटी प्लस फिफ्टीन तो बचा कितना, फिफ्टीन, फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर का इंस्टॉलमेंट आपने पे किया सेकेंड अप्रैल को, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, ध्यान से। अभी सबसे पहली चीज आपको ध्यान क्या रखनी है कि बहुत सारे बच्चे इसमें ही कंफ्यूज होते हैं कि वैल्यूएशन करना कब है। एकदम सिंपल रूल है, वैल्यूएशन आपको पेंडिंग इंस्टॉलमेंट का करना है। इसका मतलब जो भी इंस्टॉलमेंट थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद पेंडिंग होगा उसी का वैल्यूएशन करना है। तो आप यहाँ पे अभी अब चेक करोगे तो इसके बीच में थर्टी फर्स्ट मार्च आएगा, बिकॉज थर्टी फर्स्ट मार्च को क्या होता है, मैंने हमेशा आपको कहा है, लास्ट सेशन में भी कहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च को हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो है वो क्लोज करते हैं। और इसमें सबसे पहला एंट्री आता है आपका वैल्यूएशन का। सबसे पहला एंट्री कौन सा आएगा, वैल्यूएशन का, और दूसरा एंट्री आपका आएगा क्लोजिंग का। तो अभी वैल्यूएशन की एंट्री करे कैसे, फिर काफ़ी सिंपल है। देखो आपका पेंडिंग इंस्टॉलमेंट कितना है, आपका पेंडिंग इंस्टॉलमेंट आप यहाँ पे चेक करो, आपका पेंडिंग इंस्टॉलमेंट मार्च के बाद है अप्रैल का पंद्रह हज़ार डॉलर। तो हमको सबसे पहले क्या करना है, हमको सबसे पहले बेस रेट लिखना है। बेस रेट हमारा मैंने लिया था सिक्सटी, उसके बाद हमको थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट लेना है। ये एग्जाम्पल में मैं इसमें रेट ले लेता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल इसमें हम लोग रेट ले लेंगे सिक्सटी टू ही लेते हैं, चलो सिक्सटी टू ले लिया। तो बेस रेट कितना हो गया अभी हमारा सिक्सटी, थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट कितना हो गया सिक्सटी टू। तो आपको यहाँ पे कितना डिफरेंस दिख रहा है, दो रुपया। अभी यही एग्जाम्पल हमने इंपोर्ट में भी लिया था। इंपोर्ट में मैंने क्या बताया था आपको, इंपोर्ट में हमने सीखा कि रेट जब बढ़ता है तब लॉस होता है, इसमें रेट जब बढ़ता है तब प्रॉफिट होता है, क्योंकि लिए हमको पैसे मिलने वाले। तो दो रुपये का आपका रेट बढ़ा हुआ दिख रहा है, इसका मतलब होता है दो रुपया रेट बढ़ गया। अगर रेट बढ़ गया तो आपको क्या होगा, प्रॉफिट होगा। और प्रॉफिट में रूल क्या कहता है, F E F account credit होगा। तो आप इसमें एंट्री क्या करोगे, बहुत ही सिंपल एंट्री करेंगे, Rex and company account debit to F E F account. This will be the entry for valuation. और अमाउंट कैसे ढूंढेंगे, पंद्रह हजार डॉलर के, अ, इंस्टॉलमेंट पेंडिंग थी, मल्टीप्लाइड बाय सिक्सटी एंड सिक्सटी टू का डिफरेंस कितना, टू रुपीज़। तो पंद्रह हजार इंटू दो करेंगे तो आपका अमाउंट आ जाएगा तीस हजार। This is the simple concept of valuation and I hope कि आपको ये वैल्यूएशन का कंसेप्ट इसमें से क्लियर हुआ है। तो ये हमने इंपोर्ट का भी वैल्यूएशन सीख लिया, एक्सपोर्ट का भी वैल्यूएशन सीख लिया। तो आपको ये इनिशिएटिव कैसे लगा है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, और आपके ये कंसेप्ट्स क्लियर हुए हैं या नहीं इसमें से वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो this is the part of, uh, export and import valuation, जो बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट वैल्यूएशन पे एक रिवीजन चाहिए, तो दिस आर द वीडियोज, इससे आपकी काफ़ी सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएगी। आगे के चैप्टर्स के बारे में भी ऐसा ही डिस्कस करेंगे एंड हर टॉपिक के बारे में ऐसे कुछ रिविजनरी सेशंस आपको बना के दे दूंगा। Thank you very much from this session, bye bye, take care.